नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है SSG GURUKUL के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। साथियों, दो बजे से लेकर पांच बजे तक डेली बेसिस पे SSC MTS की घोर मैराथन जा रही है और लगातार एक महीने के सिलेबस में हम आपका पूरा SSC MTS का कोर्स ही कवर करा देंगे। प्रीवियस ईयर के पेपर से स्टार्ट किया है, जैसा कि आप जानते हैं, और जब क्लास चलती है तो बहुत सारे विद्यार्थियों के नीचे कमेंट आते हैं कि सर SSC MTS की कट ऑफ कितनी जाती है, इस बार कितनी कट ऑफ रह सकती है, सर एमटीएस का ट्रेंड क्या है, सर जीएस को पढ़ने की स्ट्रेटजी क्या है, कैसे पढ़ें सर पहली बार में सिलेक्शन हो जाए। तो इन सभी क्वेश्चन के आंसर हम लोग वन बाय वन करके एक एक वीडियो करके हम बनाएंगे और उसको आप देख लेंगे। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं SSC MTS में नौकरी लगने के बाद प्रमोशन कैसे होता है, कितने साल पर प्रमोशन होता है, कितनी कट ऑफ जाती है, कितने मार्क्स पर सिलेक्शन हो जाता है, कैसे एमटीएस का ट्रेंड क्या क्या है, सारी चीजों पे चर्चा करेंगे, एग्जाम पैटर्न पे चर्चा करेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। अगर हम लोग एग्जाम पैटर्न की बात करें तो एग्जाम पैटर्न में आपका दो सेशन होने वाले होते हैं, session one and session two. Session one में आपकी मैथ और रीजनिंग आती है। मैथ और रीजनिंग के 20-20 क्वेश्चन आते हैं। जैसे ही आपका ये सेशन वन खत्म होगा वैसे ही सेशन टू स्टार्ट हो जाता है इमीडिएटली, है ना। आपको ज्यादा समय नहीं मिलता है, है ना। सेशन वन समाप्त, 45 मिनट में ऑटोमेटिकली सेशन टू आपका स्टार्ट हो जाता है। तो सेशन वन में देखें तो मैथ और रीजनिंग आती है, 20-20 क्वेश्चन होते हैं। एक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का होता है, तो 20 तिहाई साठ, 20 तिहाई साठ, ये 40 क्वेश्चन आपके होंगे और 120 मार्क्स के 45 मिनट में आपको करने होंगे। फिर इसके बाद आपका सेशन टू स्टार्ट हो जाएगा। जीएस और इंग्लिश आती है इसमें, तो जीएस और इंग्लिश के 25-25 क्वेश्चन होते हैं। एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का, यानी 25 तिहाई पिछहत्तर और 25 तिहाई पिछहत्तर, तो 150 मार्क्स और 50 क्वेश्चन इसमें आते हैं। इसमें भी आपको 45 मिनट मिलते हैं। लेकिन सर मेरिट कैसे बनती है? क्या सर 270 नंबर पे बनती है, 150 और 120, क्या 270 नंबर पर मेरिट बनती है? तो आप कहेंगे नहीं, जो मेरिट होती है वो सिर्फ आपकी इस 150 नंबर पर बनती है, इस 120 नंबर पर मेरिट नहीं बनती है, क्योंकि ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है, इसमें सिर्फ आपको क्वालिफाई करना होता है। याद रखिएगा ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है। क्वालिफाइंग नेचर का मतलब ये नहीं है कि आप इसमें बिल्कुल मेहनत ही ना करें, इसमें मेहनत करिएगा, वरना जिसके नंबर ज्यादा होंगे, है ना, वो थोड़ा सा आपसे आगे निकल जाएगा। तो याद रखिएगा, है ना, तो ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का है। तो यहां पर आपकी जो मेरिट है वो 150 नंबर पर बनेगी, यानी कि आपको एमटीएस में सिलेक्शन लेने के लिए महत्वपूर्ण क्या है एमटीएस में, तो जीएस है और इंग्लिश है। तो अगर आप 25 क्वेश्चन जीएस के आते हैं तो आप ये कहिए कि सर हम पर्यावरण नहीं पढ़ेंगे, सर हम इकोनॉमी नहीं पढ़ेंगे, सर हम खेल खिलाड़ी नहीं पढ़ेंगे, हम स्टैटिक जीके छोड़ देंगे, तो आप एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ सकते, है ना। इंग्लिश में सर हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूट याद नहीं होते, क्योंकि इंग्लिश का जो सिलेबस होता है इसमें वो सिर्फ रट्टाफिकेशन वाला होता है, सिर्फ आपको रटना होता है, लेकिन रटा नहीं जाएगा, आपको समझाया जाएगा, है ना। इंग्लिश कैसे याद की जाएगी वो आपको बताया जाएगा, है ना, तभी तो आप अच्छे से कर पाओगे, है ना। बीट अराउंड the Bush, बताइए इसका मतलब क्या होता है, है ना।
चलिए, तो ये बात आपको समझ में आ गई कि जीएस और इंग्लिश के आधार पर मेरिट बनती है और डेढ़ सौ नंबर पर आपकी मेरिट बनती है। तो जो सेशन वन होता है इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। हाँ, याद रखिएगा, जो सेशन वन होता है उसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, पेपर आपका ऑनलाइन होता है, कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट होता है। लेकिन सेशन टू में आपकी निगेटिव मार्किंग होती है। अगर आप एक क्वेश्चन गलत कर देते हैं तो आपका एक मार्क्स कट जाता है। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है, the computer based examination will comprise two session, session one and session two, and it is compulsory for candidate to attempt both session, है ना। तो ये कंपलसरी है कि आपको दोनों सेशन करने हैं। Failure to attempt any session will result in disqualification, यानी याद रखिएगा किसी भी सेशन में, है ना, आप सोचे क्वालिफाइंग नेचर का है तो इसमें आप फेल हो जाएं, है ना, या फिर इसमें आप क्वेश्चन ही ना करके आए, है ना। क्वालिफाइंग नेचर का है तो मतलब क्वालिफाई तो करना ही करना है, है ना, तो क्वालिफाई तो इसमें करना ही करना पड़ेगा। तो वो अब डिपेंड करता है कि वो कितने लोग इसमें आ रहे हैं, उस हिसाब से बनती है, ठीक है ना। वैकेंसी से ज्यादा लोग हैं, है ना, ज्यादा लोगों ने फॉर्म भरा और सबका सेशन वन अच्छा गया है तो सेशन वन का भी क्वालिफाइंग नेचर आएगा कि इतने नंबर वाले क्वालिफाई हुए हैं, ठीक है ना। तो इसकी मेरिट नहीं बनती है, लेकिन मेहनत इसमें भी पूरी करनी है, पूरी जान लगानी है मैथ और रीजनिंग में भी, ठीक है ना। फिर इसके बाद सेशन वन में कोई आपका निगेटिव मार्किंग नहीं है। सेशन टू में आपकी एक क्वेश्चन गलत करोगे तो लिखा in session two there will be a deduction of one mark for each incorrect answer while session one will not have any negative marking, यानी सेशन वन में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है और सेशन टू में एक क्वेश्चन गलत तो एक अंक आपका चला जाएगा सही वाला, याद रखिएगा। फिर इसका प्रमोशन की बात की जाए तो यहां स्लाइड लगी हुई है। फर्स्ट प्रमोशन आपका तीन साल बाद, सेकंड प्रमोशन चार साल बाद और थर्ड प्रमोशन आपका पांच साल के बाद यहां पर हो जाता है, है ना। तो दे प्रमोशन दे प्रमोशन, है ना। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कट ऑफ की। यदि हम लोग यहां पर कट ऑफ की बात करें तो आसानी से आप यहां पर देखिएगा, यहां पे इंडिया लेवल की कट ऑफ है, यानी कि जब आप फॉर्म भर रहे होंगे तो आपने फॉर्म तो भर ही दिया होगा, अगर नहीं भरा तो अभी भर दीजिए, अभी तो टाइम है आपके पास, है ना। तो अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो फॉर्म देख लीजिए कि किस राज्य का, कि जिस राज्य से आप भरेंगे फॉर्म उस राज्य की अलग अलग कट ऑफ यहां पर देखने को मिलती है, है ना। उस राज्य की आपको अलग अलग कट ऑफ यहां पर देखने को मिलती है। जैसे अगर हम लोग यहाँ पर देखें किसकी, दिल्ली की, तो दिल्ली की यूआर कैटेगरी की, दिल्ली की यूआर कैटेगरी की एक सौ तीस है, एससी की एक सौ तेईस है, एसटी की एक सौ तेईस है, है ना, और ओबीसी एक सौ उनतीस है, ईडब्ल्यूएस की एक सौ सत्ताईस है। ये दिल्ली की अगर हम जनरल कैटेगरी बात करें तो एक सौ तीस, ओबीसी की कैटेगरी की बात करें तो एक सौ उनतीस, ईडब्ल्यूएस एक सौ सत्ताईस और एक सौ तेईस और एक सौ तेईस एससी एसटी की हो गई। फिर इसी प्रकार से हरियाणा की देख लीजिए, हिमाचल प्रदेश देख लीजिए, है ना, तो हरियाणा की भी कितनी है, एक सौ तीस। अगर यहां पर आप जनरल कैटेगरी की सबसे ज्यादा कट ऑफ देख पा रहे होंगे तो वो किसकी देख पा रहे होंगे, चंडीगढ़ की। चंडीगढ़ कितनी है, एक सौ पैंतीस है, है ना, और एससी की कितनी है, एक सौ बत्तीस है, और एसटी कितनी है, एक सौ छब्बीस है। तो आप यहां पर बिहार देखिए एक सौ चालीस, तो बिहार की आप यहां पर देखिए बिहार की सबसे ज्यादा कट ऑफ है एक सौ चालीस जनरल कैटेगरी की, एक सौ तैंतीस ईडब्ल्यूएस की, ओबीसी की एक सौ अड़तीस, एसटी की एक सौ अठारह और एससी की एक सौ अट्ठाईस। यहां पर आप देख पाएंगे तो बिहार वाला जो पार्ट है वहां पे सबसे ज्यादा कट ऑफ है। बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, है ना। फिर इसका झारखंड भी अब तो ज्यादा दौड़ में शामिल होने लगा है।
तो अब यहां पर देखिए मणिपुर की 141, मणिपुर की जनरल कैटेगरी कितनी है 141। फिर इसके बाद अगर यहां पर हम लोग उत्तर प्रदेश देखें तो उत्तर प्रदेश की 133। तो यहां पर हम लोग जो कटाव देख रहे हैं, यहां पर हम लोग जो कटाव देख रहे हैं, ये हम लोग एमटीएस की कटाव देख रहे हैं। अभी हवलदार की भी कटाव दिखाएंगे तो SSC MTS cut off 2023 18 से 25 की, ठीक है ना। तो यहां पर आप देख पाएंगे तो उत्तर प्रदेश 133, उत्तराखंड 128, वेस्ट बंगाल 134। तो ये आप कटाव देख पा रहे हैं 2023 की। फिर बात करते हैं हम लोग, है ना, एसएससी हवलदार की अगर बात की जाए तो यहां पर अपने सारे कटाव देख लिए मैंने यहाँ पे, है ना, ऑल इंडिया के लगा दिए हैं। ऑल इंडिया के जो कटाफ है वो पूरी लिस्ट यहां पर मैंने लगा दी है। अच्छा, और आप लोगों का बहुत ढेर सारा प्यार मिला, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि इतना सारा प्यार देने के लिए, इतना सारा विश्वास जताने के लिए। हम लोगों ने अभी एक महीने में ही जो झंडे गाड़े हैं, है ना, उससे सब लोग कांप गए हैं। और हमारा जो सप्तऋषि बैच है, ये हम लोगों ने पेज बैच का एक स्क्रीनशॉट लगा दिया है यहाँ पर, है ना। तो आप देख पाएंगे कि अभी तक हम लोगों के एक ग्यारह सौ बत्तीस, यानी एक महीने के भीतर भीतर ग्यारह सौ बत्तीस एडमिशन, है ना, दो जो हम लोग का पैनल है जहां पे एडमिशन होते हैं SSC MTS सप्तऋषि बैच चार सौ निन्यानवे रुपए का है, है ना, चार सौ निन्यानवे रुपए का बैच है। और अब आज मैं अनाउंसमेंट कर रहा हूं, अगर आप एस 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 यानी triple S ten code use करेंगे, क्या एस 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 यानी triple S ten code use करेंगे तो आपको यहां पे दस परसेंट का डिस्काउंट और मिल जाने वाला है। आपको बाहर से कुछ नहीं खरीदना पड़ता है बच्चों, बाहर से कुछ भी नहीं खरीदना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे स्टडी नोट्स हम लोग यहाँ पर खुद के देते हैं, आपको प्रीवियस ईयर पेपर हम लोग देते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर का सोल्यूशन ये पूरा हम लोग देते हैं, है ना। तो आप देखेंगे कि दस ऑनलाइन मॉक टेस्ट देते हैं, दस प्रैक्टिस सेट पीडीएफ देते हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन देते हैं, लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस देते हैं, वैलिडिटी टिल एग्जाम देते हैं, है ना। फिर इसके बाद वीडियो कॉल होती है, यानी इनका एक पेड ग्रुप बना होता है, उसका एक वीडियो कॉल होती है। संडे संडे को आप हमसे बातचीत कर सकते हैं, अपने टीचर से बातचीत कर सकते हैं और शिद्दत वाली पढ़ाई होती है, एक बार में सिलेक्शन लेते हैं, है ना। तो अभी तक ग्यारह सौ बत्तीस आज तक का डेटा है हमारे पास। तो इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ग्यारह सौ बत्तीस लोगों का प्यार अभी तक हम लोग को मिल चुका है यहाँ पर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं जानता हूं ऐसे ही आप देते रहेंगे, है ना। और triple S ten code use कर लीजिएगा और SSC MTS सप्तऋषि बैच आपका स्वागत कर रहा है। आपकी टोटल चार घंटे की इसमें क्लासेस चल रही हैं, टोटल टोटल चार चार घंटे की क्लासेस चल रही हैं। पर घंटे आपको कोई ना कोई जो सब्जेक्ट है, चार सब्जेक्ट है, चारों सब्जेक्ट आपके पढ़ाए जा रहे हैं। फिर इसके बाद हम लोगों का जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होते हैं ना, जो अति संभावित प्रश्न बताते हैं हम लोग, उसी से अधिकतर पेपर आपका मिल जाता है। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। अब ये एसएससी हवलदार की देख पाएंगे अठारह से सत्ताईस एज, है ना। तो इसकी अगर आप कटाव देखेंगे तो बिहार की देखिए एक सौ इकतालीस, है ना, चंडीगढ़ की एक सौ तैंतीस, दिल्ली की देखेंगे एक सौ उनतीस, है ना, केरला की एक सौ उनतीस। तो यहां पर आप देखेंगे सबसे ज्यादा किसकी है, बिहार की है, है ना, आंध्र प्रदेश की एक सौ तीस। फिर इसके बाद यहां पर उत्तर प्रदेश देखेंगे तो एक सौ चौंतीस, उत्तराखंड एक सौ उनतीस, है ना, तमिलनाडु पांडिचेरी एक सौ पच्चीस, राजस्थान की कहां गई, P Q R S Rajasthan की एक सौ उनतीस, है ना, क्योंकि हम लोगों के पास सबसे ज्यादा जो एडमिशन है वो राजस्थान, है ना, और उत्तर प्रदेश और बिहार, है ना। तो इन्हीं राज्यों के एडमिशन हमारे पास सबसे ज्यादा है, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, है ना। अधिकतर मैंने देखा है क्योंकि जब वीडियो कॉल पे बात करते हैं तो उनकी टोन से समझ में आ जाता है, वो बताते भी हैं, है ना। फिर इसके लिए हवलदार की किताब है जो कि आप देख पा रहे हैं। फिर बात करते हैं हम लोग जीएस में, अगर हम लोग लास्ट के दो साल का पैटर्न देखें, लास्ट के दो साल का पैटर्न देखें सिर्फ जीएस जीएस का, है ना, सिर्फ जीएस का अगर हम लोग देखें तो इतिहास से पूरी शिफ्टों को मिलाकर लास्ट टू ईयर में दो सौ तिरपन क्वेश्चन पूछे गए, भूगोल से दो सौ चौवन, अर्थशास्त्र से एक सौ चौहत्तर, भारतीय संविधान से एक सौ पंचानवे, करंट अफेयर से तीन सौ सोलह, भौतिक विज्ञान से उनसठ, रसायन विज्ञान से नब्बे, जीव विज्ञान से डेढ़ सौ, पर्यावरण से बत्तीस और स्टैटिक जीके से पांच सौ चौदह। स्टैटिक जीके में क्या क्या आता है? स्टैटिक जीके में खेल आ जाता है, पुरस्कार, विजेता, है ना, और जो ट्रेडिशनल जीके होती है, मंदिर किसने बनवाया, कौन सा मंदिर कहां पे है, लोक कला, लोक नृत्य, है ना, ये सारी चीजें जो होती हैं ट्रेडिशनल स्टैटिक जीके, है ना, उसमें हमने सामान्य ज्ञान डाल दिया है। इसका मतलब अगर 25 क्वेश्चन है तो 25 क्वेश्चन में सीधे सीधे आप देखेंगे, एक एक शिफ्ट में मैंने देखा था सात क्वेश्चन अकेले स्टैटिक जीके से धर दिए थे, वरना अगर एवरेज मान के चला जाए तो चार क्वेश्चन स्टैटिक जीके से, तीन क्वेश्चन इतिहास से, तीन क्वेश्चन भूगोल से, फिर इसके बाद करंट अफेयर से आपके तीन से चार क्वेश्चन, फिर भारतीय संविधान से दो क्वेश्चन, अर्थशास्त्र से एक से दो क्वेश्चन, भौतिक विज्ञान से एक क्वेश्चन, रसायन विज्ञान से एक क्वेश्चन और जीव विज्ञान से दो क्वेश्चन और पर्यावरण से एक क्वेश्चन आया, वरना तो वो भी नहीं आया, ठीक है ना, एक क्वेश्चन वैसे आ जाता है पर्यावरण से, ठीक है। तो ये है आपका जीएस की स्ट्रेटेजी। अब इसमें टॉपिक कौन कौन से इंपॉर्टेंट है सर, इसमें टॉपिक कौन कौन से इंपॉर्टेंट सर? इतिहास में कौन से टॉपिक सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, भूगोल में कौन से टॉपिक सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, अर्थशास्त्र क्या पूरी पढ़नी है, क्या सर सारे हमें बारह के बारह, तेरह के तेरह सारे चैप्टर पढ़ने हैं? नहीं, सिर्फ तीन चैप्टर अर्थशास्त्र में पढ़ने हैं, उसको पढ़ लेना है, बस पेपर हो जाना है। अच्छा, कैसे पता करोगे सर, है ना? तो देखिए हम लोग क्या करते हैं कि पहले हमने आपको लाइव क्लास पढ़ाते हैं, फिर लाइव क्लास पढ़ाने के बाद जो भी हमने पढ़ाया है उसकी पीडीएफ मैं आपको दे देता हूं, और फिर उस टॉपिक के जो टॉपिक आपको पढ़ाया है मैंने जीएस में या इंग्लिश में, उसके सौ सौ दो दो सौ क्वेश्चन मैंने आपको दे दिए। उस क्वेश्चन को आप अपने घर पे निकाल लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए और उसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए। और प्रिंट आउट निकाल कर अगर बच्चों सिर्फ आप उसका प्रिंट आउट जो निकाला है आपने, या फिर जो हमने आपको प्रैक्टिस पीडीएफ दी है, उन्हीं प्रैक्टिस पीडीएफ को अगर आपने रट डाला तो मान के चलिए लगा डाला तो लाइव झिंगा लाला, है ना। तो चलिए मैं आपका इंतजार करूंगा। जो विद्यार्थी इस वीडियो को देखने के बाद बैच लेंगे वो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर देंगे कि सर, है ना, आप ही की तलाश थी, इसी बैच की तलाश थी, और मैं SSG GURUKUL, आप एंड्रॉइड पे जाएंगे प्ले स्टोर पे SSG GURUKUL सर्च करेंगे, लॉगिन करेंगे, है ना, डाउनलोड करके लॉगिन कर लेंगे, और लॉगिन करने के बाद एसएससी वाली साइट पर जाएंगे, नहीं एसएससी कैटेगरी में जाएंगे और एमटीएस सब बैच आपका स्वागत करेगा, है ना। और कल हमारे टीम साढ़े दस बजे, यानी कि मंडे टू सैटरडे चलती है, तो मंडे को आपका हमारी टीम साढ़े दस बजे से स्वागत करेगी, साढ़े दस से बारह, फिर बारह से डेढ़, फिर शाम को चलती है क्लासेस, है ना। तो है ना, तो बाकी कोई दिक्कत हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद, जय हिंद।